बच्चों के टिफ़िन के लिए आज हम बनाएँगे गोभी से एक बहुत ही मज़ेदार नाश्ता जिसे बच्चे शौक से खाएँगे। तो चलिए बनाते हैं। करना क्या है, एक आटे की लोई लेनी है। गुथा हुआ आटा मेरे पास पहले से रखा था, उसी की मैंने एक बड़ी सी लोई कट कर ली। सूखे आटे से कोट कर लेंगे और इसको बेल लेंगे। ये देखिए रोटी के जितना पतला बेलेंगे। यहाँ पर मैंने ली है सेजवान chutney, तो आधा चम्मच सेजवान chutney को हम रोटी के आधे हिस्से में लगा देंगे। साथ में थोड़ा सा नमक भी स्प्रिंकल कर देंगे। अब ये है गोभी, तो यहाँ पर हमने फूल गोभी को एकदम बारीक वाले ग्रेटर से कद्दूकस कर लिया है। तो काफ़ी सारी गोभी हमने इसमें रख दी, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्चें, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब हम इसमें डाल देंगे चीज़। ये प्रोसेस चीज़ है, मैंने इसे कद्दूकस करके डाला है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल देंगे और इसी में हम डाल देंगे थोड़ा सा पेरी पेरी मसाला। और इसके बाद इसको हमें इस तरह से फोल्ड कर देना है। ये देखिए ऐसे फोल्ड कर देना है और इसके जो किनारे हैं उन्हें अच्छे से चिपका देना है। तो फ्रेंड्स हमने इसे चिपका दिया है। अब थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क देंगे और बेलन से हम इसे हल्का सा बेल लेंगे, जिससे कि जो स्टफिंग है अंदर की वो पूरे में अच्छे से फैल जाएगी। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, मोटा ही रखेंगे। तो बेल लिया हमने, इसे डालेंगे तवे पे और एक साइड से सिक जाने देंगे। जब एक साइड से सिक जाएगा इसमें लगा देंगे देसी घी। घी की जगह आप चाहें तो तेल भी लगा सकते हैं। ये देखिए अच्छे से लगा दीजिए, फिर पलट देंगे और दूसरी तरफ भी लगा देंगे। और मध्यम मध्यम आंच में हमें इसे अलटते पलटते हुए बढ़िया सा गोल्डन क्रिस्प होने तक सेक लेना है। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है। किनारों को हम थोड़ा सा दबा के सेकेंगे जिससे कि किनारे भी अच्छे से सेक जाएँगे, कहीं से कच्चे नहीं रहेंगे। और फिर हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से होल्ड करके ऐसे सेक लेंगे जिससे कि पूरे में बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने इसे अच्छे से सेक लिया है मध्यम आंच में और अब हम इसे निकाल लेते हैं और फिर मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। तो अब टिफ़िन के लिए पैक करना है तो इस तरह से आप इसे कट कर लीजिए। तो एक उसके तीन पीसेज रेडी हो जाएँगे। ये दीजिए हमने इसे काट लिया और ये हमारा बच्चों के टिफ़िन के लिए एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बनके तैयार है। टोमेटो केचप के साथ दीजिए टिफ़िन में, बच्चे पूरा टिफ़िन चट करके आएँगे। रेसिपी कैसी लगी ये भी बताइएगा।